उधमसिंग नगर में उस वक्त हड़कम मच गया जब जिले के बाजपूर में एक ट्राइवर कोरोना पॉजिटिव पाया गया बाजपूर में कोरोना मरीज होने से छेतर में देशत का महल बना हुआ है जांच रिपोर्ट आने के बाद कोरोना संक्रमित मरीज की पुस्की होने पर जिल्ला पेशाशन स्वास्ति विभाग में हड़कम मच गया जिले में अब तक 5 कोरोना संक्रमितों की पुस्की हो चुकी है जिसमें चार मरीज ठीक होकर अस्पताल से छुट्टी भी ले चुके ह बता दें कि उधंसिन नगर जिले में आया पोजिटिव मरीज जस्वन सिंग बादपूर का रहने वाला है जो कि पेशे से ड्राइवर है और इस 20 मरीज में खाद्यान की आविशक समगरी खई राज्जियों और जिलों में पहुचाई है जानकारे के मुताबिक मरीज 26 अपरेल को हरीद्वार नामक मत्ता और रामनगर से बादपूर आया था जिसके बाद इस्थानी लोगोद्वारा 112 में कॉल कर पुलिस को मामले की जानकारे दी गई थी जिसमें 27 अपरेल को पुलिस मरीज के घर पहुची और स्वास्थे टीम को इसकी सूचना दी गई लेकिन युवक 28 अपरेल को सौमुदाएक स्वास्थे के अंदर में अपनी जाज कराने पहुचा विभाग द्वारा मरीज का स्वास्थे परिक्षन कर सेंपल लेते हुए हलद्वाने शुशीला तिवारी अस्पताल भेजा गया था खुदवार दे प्रेंग कर दिया गया है वो रिपोर्ट पॉजिटिव आई गया है सेंपल उनका सलिया गया था और जैसा कि और देटेल में हम लोगों उने मालूं किया तो उसका पता ही लगा था कि वो हालिदवार से होता हुआ नानक मत्ता गया था और उसके बाद रामनगर के लापत आ जाता है और उसका पॉजिटिव आ गया है उसके सहब है और घर न उसकी वाईक है उसको भी पॉर्ण टाइम कर दिया गया था पहली और एका दिन नो उन तबी सहंब कर जा जागा तो यह जो पॉजिटिव आए उनको टो हम ने वापस भेज़ दिया है वहां पर सुशी दा कि वाल, मैंडिवल कॉली महीं उनका ट्रीप्मेंट चलाया, और वो एसंटोमेटिक थे